जय श्री हरि विष्णु भक्तों, भगवान श्री हरि विष्णु और माता लक्ष्मी की कृपा आप पर और आपके संपूर्ण परिवार पर हमेशा बने रहे। आज हम इस वीडियो में अमावस्या व्रत की कथा सुनेंगे, जिसे सुनने सुनाने से पितृ प्रसन्न होते हैं और पितृ अपनी संतानों को सुख समृद्धि व खुशहाली का आशीर्वाद प्रदान करते हैं। तो आइए श्रवण करते हैं पौष अमावस्या की व्रत कथा। एक साहूकार के सात बेटे और एक बेटी थी। साहूकार के सातों बेटों का तो विवाह हो चुका था, बेटी का विवाह अभी नहीं हुआ था। उनके घर पर रोज सवेरे एक ब्राह्मण भिक्षा मांगने के लिए आता था। जब भी साहूकार की कोई बहू या सेठानी उसे भिक्षा देती तो वह उन्हें आशीर्वाद देता था, सेली होजे स्पूती होजे, अपने पति के कांधे राज करजे। पर जब भी साहूकार की बेटी भिक्षा देती तो वह उसे आशीर्वाद देता था और कहता था, सेली होजे सुखी होजे, अपने भाई भाऊजी के कांधे राज करजे। साहूकार की बेटी जब यह बात सुनती तो उसको बहुत बुरा लगता था। इसीलिए एक दिन उसने अपनी माँ से कहा कि मामा, ये पंडित जी जब भाभियां और आप इन्हें भिक्षा देते हो तो आप लोगों को आशीर्वाद देते हुए कहते हैं, सेली होजे स्पूती होजे, अपने पति के कांधे राज करजे। लेकिन जब मैं भिक्षा देने चाहती हूँ तो मुझे आशीर्वाद देते हुए कहते हैं, सेली होजे सुखी होजे, अपने भाई भाऊजी के कांधे राज करजे। तो उसकी माँ उससे कहती है कि तू कल जब भिक्षा देने जाएगी और जब वह तुम्हें आशीर्वाद देंगे तो मैं उनसे उस आशीर्वाद का कारण पूछूंगी। अगले दिन पंडित जी जब भिक्षा लेने आए तो माँ ने बेटी को भिक्षा देने के लिए भेज दिया और जब पंडित जी ने आशीर्वाद दिया तो उसकी माँ वहां आ गई और पंडित जी से कहने लगी कि आप इसे ऐसा आशीर्वाद क्यों दे रहे हो? आप इसको सुहागन का आशीर्वाद क्यों नहीं देते? सुपुत्री होने का आशीर्वाद क्यों नहीं देते हो? तो पंडित जी ने कहा कि इसकी किस्मत में सुहाग नहीं है, इसीलिए मैं इसे ये आशीर्वाद देता हूँ। यह भाई भाभी के साथ ही रहेगी, इसीलिए मैं ऐसा कहता हूँ। तब सेठानी जी ने पंडित जी से पूछा, इसका कोई उपाय नहीं है क्या कि इसका सुहाग बना रहे? तब पंडित जी ने अपनी पोथी पुराण खोलकर देखते हैं, इस लड़की की पत्रिका निकाल कर देखते हैं और कहते हैं कि एक उपाय है कि यदि सोना धोबन इसकी शादी में आकर अपना आशीर्वाद दे तो इसका पति बच सकता है। तो उसकी माँ पूछती है कि ये सोना धोबन कौन है और कहाँ रहती है? तो पंडित जी कहते हैं कि सात समुद्र पार सोना धोबन का गांव है, वहां वह अपने परिवार के साथ रहती है। तो सेठानी अपने बेटों से कहती है कि सोना धोबन के गांव उसकी बहन को लेकर जाना है।
छह बेटे तो मना कर देते हैं, पर सातवां बेटा तैयार हो जाता है। दोनों भाई बहन सोना धोबन के गांव के लिए रवाना हो जाते हैं और समुद्र किनारे पहुंच जाते हैं। वहां समुद्र पार करने के लिए दोनों भाई बहन एक पेड़ के नीचे बैठे होते हैं। उसी समय पेड़ के नीचे बाम्बी में से एक सांप निकलता है। बाम्बी मतलब सांप का बिल, उसमें से एक सांप निकलता है और पेड़ पर चढ़ने लगता है। उसी समय बहन की नजर उस सांप पर पड़ जाती है, तो वह अपने भाई से कहती है कि देख, किसी पक्षी के अंडे पेड़ पर हैं, जिसे ये सांप मारकर खा जाएगा। बेचारे पक्षी शाम को आएंगे और अपने बच्चे न पाकर कितने दुखी होंगे। तब भाई अपनी बहन की बात मानकर उस सांप को मारकर वहीं टोकरी से ढक देता है। वह जो पेड़ पर अंडे थे वह हंस और हंसनी के थे। शाम को जब हंस और हंसनी आते हैं तो आज उन्हें अपने अंडे घोंसले में रखे हुए मिल जाते हैं। हंसनी बहुत खुश होती है और कहती है कि रोज तो कोई पापी हमारे अंडे मारकर खा जाता था। तो हंस और हंसनी की बात सुनकर तब वह बहन उनसे कहती है, उन्हें टोकरी के नीचे पड़ा सांप दिखाती है कि रोज यह सांप आपके अंडे खा जाता था, आज हमने उसे मार दिया, अब आपके अंडे कोई नहीं खाएगा, कोई उनको नष्ट नहीं करेगा। इससे हंस और हंसनी बहुत खुश होते हैं और उन्हें अगले दिन अपनी पीठ पर बैठाकर उन दोनों भाई बहन को समुद्र पार करके सोना धोबन के गांव में छोड़ देते हैं। सोना धोबन का भी बहुत बड़ा परिवार था, जिसमें उसके बेटे बहुएं सभी साथ में रहते थे। साहूकार का बेटा बेटी भी गांव में एक घर लेकर रहने लगे। रोज रात को साहूकार की बेटी सोना धोबन के घर जाती और खाना बनाती, पानी लाती, बर्तन साफ करना, कपड़े धोना, घट्टी पीसना, लीपना वगैरह सब काम करके सुबह होते होते अपने घर को आ जाती थी। इस तरह कई दिन तक यह चलता रहा। एक दिन सोना धोबन के दिमाग में आया कि पहले तो इसकी बहुएं आपस में खूब झगड़ती थी, आजकल तो बिल्कुल भी नहीं लड़ती हैं। तो वह अपने बहुओं से पूछती है, आजकल तुम्हारी लड़ाई झगड़े की आवाज नहीं आती, क्या बात है? फिर सब बहुएं बोली कि जब हमें सारा काम किया हुआ मिल जाता है तो हम क्यों झगड़े? तो सोना धोबन ने पूछा, कौन करता है सारा काम? तो बहुएं बोली, हमें क्या पता। तो सोना धोबन ने पता लगाने का निश्चय किया। तो वह कहती है कि आज रात को मैं पता लगाऊंगी कि यह सारा काम कौन करके जाता है। और वह रात भर जागती रही। पर जब वह लड़की उसके पीकदान की पीक फेंकने उसके कमरे में आती है, तब तक उसे नींद आ जाती है। दूसरे दिन सोना धोबन की बहुएं उससे पूछती हैं कि मां जी, आपको पता चला कि कौन आता है और कौन काम करके चला जाता है? तो सोना धोबन कहती है कि आज तो उसे नींद आ गई थी, पर अब वो हाथ पैरों में थोड़ा सा चीरा लगाकर उसमें नमक मिर्च लगाकर बैठेगी ताकि उसको नींद ना आए।
और वह रात भर जागती रही, हाय रे हाय रे करती रही। जब वह लड़की सारा काम करके अंत में उसके पीकदान की पीक फेंकने उसके कमरे में आई, तब वह उसका हाथ पकड़ लेती है कि तू कौन है? भूत है, चुड़ैल है, क्या है जो मेरे घर का सारा काम करके जाती है? तब वह लड़की कहती है कि मैं एक साहूकार की लड़की हूँ, सवेरे मेरा भाई आकर आपसे बात करेगा। ऐसा बोलकर उसकी लड़की अपने घर चली जाती है। सवेरे उसका भाई आकर सारी बात बताता है कि पंडित जी ने उनको बताया था कि यदि आप इसकी शादी में आकर इसे आशीर्वाद देंगे तो मेरी बहन का सुहाग खत्म नहीं होगा। सोना धोबन जब उसकी बात सुनती है तो सोना धोबन उसकी शादी में आने को तैयार हो जाती है। तब दोनों भाई बहन उनसे कहते हैं कि आप अभी चलो। तो सोना धोबन कहती है, अभी तो नहीं चलूंगी, आप जाओ और अपनी शादी पक्की करो, शादी की डेट फाइनल करो और जिस दिन शादी हो उससे पहले मुझे न्योता दे देना, मैं शादी के दिन आ जाऊंगी। वे दोनों भाई बहन अपने घर जाते हैं और बहन के लिए लड़का ढूंढकर शादी की तारीख पक्की करते हैं और सोना धोबन को भी न्योता भेज देते हैं और सोना धोबन शादी के दिन आ जाती है। शादी के दिन फेरे के ठीक बाद दूल्हा मर जाता है। सब जगह हाहाकार मच जाती है कि दूल्हा मर गया, दूल्हा मर गया। तब सोना धोबन आती है, संकल्प लेकर दूल्हे के मुंह में पानी डालती है तो वह उठकर बैठ जाता है। फिर सभी सोना धोबन की जय जयकार करने लगते हैं कि इसने हमारे दामाद को जिंदगी दे दी। फिर उसके बाद सोना धोबन कहती है कि अब तो मैं घर जाऊंगी। फिर सब उसे रुकने के लिए कहते हैं तो वह मना कर देती है। सब उसे फिर विदाई के लिए सामान देते हैं तो वह उसे भी मना कर देती है और केवल मंडप की एक चंवरी लेती है। मंडप की चंवरी मतलब जब मंडप बनता है उसके आसपास जो मटकियां रखी जाती हैं उसको बोलते हैं मंडप की चंवरी। तो उसमें से वह एक मिट्टी की मटकी लेकर चली जाती है। अगले दिन अमावस्या होती है और सोना धोबन समुद्र किनारे पहुंची होती है तो वहीं पर वह अमावस्या की पूजन करती है। वह हमेशा अमावस्या को 108 वस्तु का दान देती थी। आज तो उसके पास कुछ भी नहीं था, तो वह क्या करती है कि मंडप की चंवरी के 108 टुकड़े करती है और उसमें समुद्र किनारे की मुट्ठी मुट्ठी रेत रखकर संकल्प लेती है कि आज के पहले मैंने जितने भी अमावस्या के व्रत किए थे उनका फल तो साहूकार की बेटी के पति को दे दिए, पर आज जो व्रत कर रही हूँ उसका फल मेरे पति को देना।
सोना धोबी क्योंकि 108 वस्तुओं का दान करती थी और बहुत अच्छा दान देती थी, इसीलिए बहुत सारे ब्राह्मण उससे दान लेने आते थे। उन लोगों को जब पता चलता है कि सोना धोबिन समुद्र किनारे हैं तो वे सभी ब्राह्मण वहीं आ जाते हैं दान लेने के लिए। पर जब वे देखते हैं कि रेत और चमड़ी के टुकड़े में रेत रखी हुई है तो कुछ गुस्सैल लोग तो उसे वहीं फेंक देते हैं और कुछ सीधे साधे लोग जो होते हैं, वे सोचते हैं कि जब यह अच्छा अच्छा दान देती थी, तब तो हम घर ले जाते थे तो आज यह भी सिर माथे तो वे उसे भी घर लेकर चले जाते हैं। वे लोग जब घर पहुँचते हैं तो चमड़ी का टुकड़ा सोने का हो जाता है और जो रेत होता है, वह हीरे बन जाते हैं। और जो उसे वहीं फेंक देते थे, वे बहुत पछताते हैं कि उन्होंने क्यों फेंका। पर अब तो कुछ नहीं कर सकते थे। अब सोना धोबन जब घर पहुँचती है तो वहाँ रोना मचा रहता है। सोना धोबन का पति मर जाता है। पर जब वह शादी पर गई थी तो उसने सबसे पहले सबको बोलकर गई थी कि मेरे पीछे से कुछ भी हो जाए तो उसे वैसे का वैसा ही रहने देना। इसीलिए सब बच्चे वगैरह उसका इंतज़ार कर रहे थे। सोना धोबन जैसे ही घर पहुँचती है, सबसे पहले पानी मंगवाकर संकल्प लेती है कि आज से पहले की अमावस्या का फल उस साहूकार की बेटी के पति को दिया और आज के व्रत का फल मेरे पति को लगे। ऐसा कहकर अपने पति के मुँह में जल डालती है और उसके पति उठकर बैठ जाते हैं। लोगों ने जब सोना धोबिन से पूछा कि तुमने अपने मरे हुए पति को कैसे जीवित किया, तब उसने बताया कि उसने अमावस्या के व्रत के प्रभाव से अपने पति को जीवित किया है। तब से उस गाँव की सभी सुहागन महिलाएँ भी अपने पति की लंबी आयु की कामना से अमावस्या का व्रत रखने लगी। हे अमावस्या माता, जैसा फल आपने साहूकार की बेटी को दिया, सोना धोबन को दिया, उनके पति की रक्षा की, जैसे उनका सुहाग अमर किया, इसी तरह इस कथा को सुनने वाले, सुनाने वाले और हुंकारा भरने वाले सभी सुहागन महिलाओं के सुहाग की रक्षा करना, सभी का सुहाग अटल रखना। तो प्रेम से बोली अमावस्या माता की जय। एक अन्य पुरानी कथा के अनुसार एक गरीब ब्राह्मण रहता था। उसकी बहुत ही सुंदर, गुणवान और संस्कारी बेटी थी, लेकिन उसका विवाह नहीं हो पा रहा था। एक दिन गरीब ब्राह्मण के घर पर कुछ साधु आए और ब्राह्मण की सेवा से बहुत प्रसन्न हुए और उन्हें बहुत खुश होकर आशीर्वाद दिया। फिर उन साधुओं ने उस कन्या को विवाह के लिए उपाय बताते हुए कहा कि यहाँ से कुछ दूरी पर एक परिवार रहता है। यदि यह हर रोज जाकर उसकी पत्नी की सेवा करे तो विवाह में जो भी अड़चन आ रही है वह दूर हो जाएगी।
अगले दिन सुबह उठकर कन्या उनके घर जाकर साफ़ सफ़ाई करके अपने घर वापस लौट आई। फिर रोज़ाना ही ऐसा ही करने लगी, जिसे देखकर उस परिवार की स्त्री काफ़ी हैरान थी कि कौन उसके जागने से पहले घर की सफ़ाई करके चला जाता है। कुछ दिन बाद वह स्त्री समय से थोड़ा जल्दी उठ गई और उसने बाहर आकर देखा कि ब्राह्मण की पुत्री सारे काम कर रही है, जिसे देखकर स्त्री ने पूछा कि आप कौन हैं? तब कन्या ने उसे साधु द्वारा बताई गई सारी बातें बताई। उस स्त्री ने कन्या की सच्चाई और सेवा से खुश होकर उसे शीघ्र विवाह होने का आशीर्वाद दिया। लेकिन जैसे ही उन्होंने कन्या को आशीर्वाद दिया, उनके पति की मृत्यु हो गई। फिर भी उसने हार नहीं मानी और आँगन में लगे हुए पीपल के पेड़ की 108 परिक्रमा करके भगवान विष्णु से अपने पति का जीवन लौटाने की प्रार्थना की। उस दिन पौष अमावस्या थी। भगवान की कृपा से उसका पति फिर से जीवित हो गया। ऐसी मान्यता है कि जो व्यक्ति इस पौष अमावस्या के दिन स्नान दान करके पीपल की परिक्रमा करता है, उसकी सभी मनोकामनाएँ पूर्ण होती हैं। तो प्रेम से बोली अमावस्या माता की जय, पीपल देव की जय, सर्व देवी देवताओं की जय। उम्मीद करती हूँ आपको यह कथा अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो लाइक तो ज़रूर कीजिएगा। और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं और कथा अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि जब भी हम इस तरह की कोई भी कहानी पोस्ट करें तो आपको उसका नोटिफिकेशन उसी समय मिल जाए। तो मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय माता दी, आपका कल्याण हो।